नमस्कार, darsh news में आप सभी दर्शकों का स्वागत है। मैं प्रीति दयाल आपके साथ। बड़ी खबर सामने आ गई है कि बिहार के बाहुबली नेता और मोकामा से पूर्व विधायक Anant Singh जेल से बाहर आ गए हैं। Anant Singh को पैरोल मिल गई है और वो जेल से बाहर आ गए हैं। बता दें कि राज्य सरकार के गृह मंत्रालय ने Anant Singh को इलाज करवाने के लिए 15 दिनों की पैरोल पर रिहा करने का निर्देश दिया है, जिसके बाद से बिहार की सियासत में पूरी तरह से जो हलचल है वो पैदा हो गई है। याद दिला दें कि 13 मई को मुंगेर लोकसभा सीट पर मतदान होने हैं और उससे पहले ही Anant Singh जेल से बाहर आ गए हैं। ऐसे वक्त में उनका जेल से बाहर आना बेहद ही अहम माना जा रहा है। वही बात करें Anant Singh की तो उनको उनके इलाके में लोग छोटे सरकार के नाम से जानते हैं। कभी नीतीश कुमार के बेहद खास रहे Anant Singh बाद में राजनीतिक कारणों से सीएम नीतीश से दूर होते चले गए और लालू यादव के करीबी हुए, लेकिन अब एक बार फिर Anant Singh एनडीए के पाले में है। ऐसी परिस्थिति में जानकारों का दावा है कि Anant Singh भले ही खुले तौर पर चुनाव प्रचार न भी करे, तब भी वह अपने स्तर से जेडीयू के लोकसभा उम्मीदवार और पार्टी के पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष lalan singh को कहीं ना कहीं फायदा पहुंचा सकते हैं। गौरतलब है कि 2019 के लोकसभा चुनाव में lalan singh और Anant Singh की पत्नी नीलम देवी के बीच सीधी टक्कर मुंगेर लोकसभा सीट पर हुई थी। तब lalan singh जेडीयू से थे और Anant Singh की पत्नी नीलम देवी कांग्रेस की उम्मीदवार थी। वहीं जब Anant Singh को सजा हुई तो उनकी विधायकी चली गई। तब मोकामा सीट पर हुए विधानसभा उपचुनाव में नीलम देवी आरजेडी उम्मीदवार के तौर पर मैदान में उतरी। नीलम देवी जब विधानसभा उपचुनाव लड़ रही थी तब नीतीश और लालू एक साथ थे। नतीजा यह हुआ कि lalan singh ने मोकामा विधानसभा उपचुनाव के दौरान Anant Singh की पत्नी के लिए वोट मांगे थे। खैर, Anant Singh के प्रभाव वाला इलाका मोकामा मुंगेर लोकसभा के अंदर ही आता है। Anant Singh की पत्नी नीलम देवी अभी मोकामा से विधायक हैं, जिन्होंने विधानसभा में फ्लोर टेस्ट के दौरान आरजेडी के खिलाफ जाकर एनडीए के समर्थन में वोटिंग की थी। ऐसे में अब मुंगेर लोकसभा सीट पर 13 मई को होने वाले मतदान से पहले ही Anant Singh जेल से बाहर आ गए हैं। इसे लेकर राजनीतिक गलियारों में चर्चा शुरू हो गई है।
उधर lalan singh के सामने mokama सीट इस वक्त चुनौती बनी हुई है। इसका कारण यह माना जा रहा है कि आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव ने यहां कुख्यात गैंगस्टर रहे अशोक महतो की पत्नी को चुनाव मैदान में उतारा है। अशोक महतो पिछले दिनों ही जेल से बाहर आए थे और अब anant singh पैरोल पर जेल से बाहर आ गए हैं। ऐसे में माना जा रहा है कि anant singh न केवल mokama बल्कि पूरे munger लोकसभा सीट पर अपना प्रभाव दिखा सकते हैं और इसका फायदा सीधे-सीधे कहीं ना कहीं lalan singh को मिल सकता है। हालांकि यह तो देखने वाली बात होगी कि anant singh के जेल से बाहर आने के बाद आखिर बिहार की सियासत में किस तरह की गतिविधियां होती है और किस तरह के उलटफेर देखने के लिए मिल सकते हैं। तो फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जल्द सब्सक्राइब कर दें। इसके साथ ही अगर ये वीडियो Facebook के माध्यम से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना ना भूलें।